दोस्तों क्या आपने कभी खिस से और कहानियों वाली पड़ियों या अपसराओं को देखा है? अगर नहीं तो आज हम आपको हमारे भारत में स्थित एक ऐसी जगा के बारें बताएंगे जहां कई लोगों ने पड़ियों को देखा है कहते हैं कि जिसने भी उन्हें देखा वो उनकी सुन्दरता को देखकर पागल ही हो गया दोस्तो आपको जानकर ये हैरानी होगी कि अगर आपका सामना उन पड़ियों से हो जाएं तो वे आपको अपने साथ ले जाएंगी और आप हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से गायब हो जाएंगे दोस्तो ये वीडियो कोई फेक नहीं क्योंकि इसके बारे में कई मशहूर निउस चैनल्स वीडियो बना चुके हैं और साथी साथ अमरिका की मैंचिस्टर यूनिवेसिटी के विज्यानिकों ने इसे सही भी माना है तो चलिए इस वीडियो की शुरुवात कर लेते हैं ये बात हो रही है उत्तरखन के एक परवत की जिसे प्राचीन काल से लोग खैट परवत के नाम से जानते हैं कहते हैं कि यहां पर अपसराओं का वास है खैट परवत समुद्र तल से करीबन 10,000 फिट की उचाई पर स्थित है खैट परवत के चलन सपर्सकरती भीलांगर नदी का द्रिश्य देखते ही बनता है खैट गुंबा दाकार की एक मनमोहक से चोटी है इसलिए विशाल मैदान में स्थित ये अकेला परवत अद्भुत दिखाई देता है कहा जाता है कि खैट परवत की नौ सरंखलाओं में नौ पड़ियों का वास है ये नौ देवियां नौ बहने है जो आज भी यहां पर अद्रिश्य शक्तियों के रूप में निवास करती है बड़े-बड़े विज्ञानिक भी इस जगा पर आकर हैरान है हैरत की बाद तो ये है कि इस विराने में अखरोट और लैसुन की खेते भी होती है प्राचिन काल से ही इस जगा पर बोगलयालों में चिलाना, चटक कपड़े पहनना, बेवजह वादियंत्र बजाना, प्रकृति विपरित काम करना पूरी तरीकी से प्रतिबंदित है क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि यहां विचरन करने वाली पड़ियों को ये सब चीजे पसंद नहीं और जो भी इन सम्में से एक भी चीज को करता है उसे पड़िया मूर्शित करके अपने साथ ले जाती है अगर आपको यकीन नहीं होता तो यहां रहने वाले एक व्यक्ति जीतू की कहानी आपको सुनना चाहिए कहते हैं कि जीतू की बासुरी की दान पर आकरशित होकर पड़िया उनके सामने आई और उसे अपने साथ ले गई वो अचानक से गायब हो गया और उसका पता आज तक नहीं चल पाया अमरीका की मैंचिस्टर यूनिवरसिटी के विग्यानिकों ने एक शोध में पाया कि इस जगह पर कुछ अजीब शक्तिया निवास करती है उन्होंने पड़ियों का दावा तो नहीं किया पर उनके शोध की मताविक यहां कुछ तो ऐसा है जो सामाने नहीं है कुछ मीडिया चैनल भी यहां पर आए और यहां की लोगों से बात की यहां के लोगों ने जो जो बाते कही उससे ये साफ हो जाता है कि यहां पड़ियों का वास है और यहां के कई लोग आकस्मित रूप से गाया भी हो चुके हैं दोस्तो अगर आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ नियमों को सामना करना पड़ेगा क्योंकि अगर आप उनियमों को तोड़ते हैं तो भूल से ही सही पर आप यहाँ पर मौजुत रहसे में सक्तियों को जाने अंजाने आकरशित कर लेंगे और क्या पता आपका भी हाल वैसा ही हो जो यहां के बागी लोगों का हुआ पर दोस्तो कुल मिला कर कहा जाए तो खैट परवत किसी जन्नस से कम नहीं दोस्तो यहां पर आने का पूरा पता हमने आपके लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है दोस्तो अगर आप कैलाश परवत के बारे में रहस्तो में बाते जानना चाहते हैं कि आज तक कैलाश पर कोई क्यू नहीं चड़ पाया तो उपर दियेगे आई बटन पर क्लिक करके आप उन सारे रहस्तो को देख सकते हैं वीडियो कर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अगन को प्रेस करना मत भूलीगा मैं हुआ पकतु सपर्थिप जल इमिल ताहुआ आप सबीक साथिक ने वीडियो की मतें से अपते के लिए पना खायाल ने की गा